मेरे घर में सिर्फ मेरी माँ ही थी जिसे मैं सबसे ज़्यादा मोहब्बत करता था। माँ बेटे का रिश्ता ऐसा था कि लोग हमारे रिश्ते की मिसालें देते थे, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि जब हमारे इस रिश्ते में अचानक कोई तीसरा फ़र्द आएगा तो हमारा रिश्ता बुरी तरह से मुतासर होगा। और वो तीसरा शख्स कोई और नहीं बल्कि मेरी होने वाली बीवी थी। वो मेरे साथ कॉलेज में पढ़ती थी, वहीं से वो मुझे अच्छी लगने लगी। और फिर जब कॉलेज ख़त्म हुआ, मेरी नौकरी लग गई तो मैंने अम्मी से कहा कि इसके घर रिश्ता लेकर जाएं, मैं इससे शादी करना चाहता हूँ। इसका नाम मारिया था। मैं बहुत खुश था कि वक्त पर ही मैंने सब कुछ कर लिया, यानी कि मैंने अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर ली, मेरी नौकरी भी लग गई और अब अपनी पसंद की लड़की के घर रिश्ता भेज रहा था। पर जब मैंने अम्मी से कहा कि रिश्ता ले जाएं तो उन्होंने कहा कि बेटा, तुम्हारे लिए अपनी बहन की बेटी मोमना को पसंद कर रखा है। मुझे मोमना बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती थी। वो बिल्कुल अल्लाह मियाँ की गायें थी। वो एक नॉर्मल सी लड़की थी। इसने बस मैट्रिक किया हुआ था, लेकिन कुरान हिफ्ज़ किया हुआ था, हाफजा थी। बच्चों को घर में कुरान पाक पढ़ाती थी, खाना अच्छा बनाती थी, घर अच्छा संभालती थी। अम्मी को वो अच्छी लगती होगी क्योंकि अम्मी को अपनी बहू में यही सारी खूबियाँ चाहिए थीं। लेकिन मुझे सिर्फ ऐसी औरत नहीं चाहिए थी जो घर संभाले। मैं अपनी बीवी के साथ मिलकर अपने मुस्तकबिल को बनाना चाहता था। मैं चाहता था कि हम दोनों मिलकर काम करें, वो मुझे कारोबारी मशवरे दे सके और हम दोनों मिलकर अपनी ज़िंदगी को आगे लेके जाएं। ऐसी औरत नहीं चाहिए थी जो सिर्फ घर को ही संभाल सके। इसीलिए मैंने अम्मी से बड़े ही प्यार और एहतराम से कहा कि अम्मी, मुझे सालिया बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, इसमें मुझे अपनी होने वाली बीवी दिखाई नहीं देती। आप हुस्ना के घर रिश्ता लेकर जाएं, मैं उसी से शादी करना चाहता हूँ। अम्मी को ये बात बुरी लगी, लेकिन वो तो माँ थी। इसने कहा कि जो तेरी खुशी है बेटा, वही मेरी खुशी है, तू फ़िक्र नहीं कर, हम जल्दी वहाँ रिश्ता लेकर जाएंगे। कहते हैं कि कुछ लोग अपनी शक्ल से ही पहचाने जाते हैं। जैसे इंसान की नीयत होती है, हरकतें होती हैं, वैसे ही इसकी शक्ल होती है। कभी कभी हम किसी को देखते ही कह देते हैं कि ये तो बहुत चालाक लग रहा है, जबकि हम इसको पहली दफ़ा मिल रहे होते हैं। शायद हमारी शख्सियत का अक्स हमारे चेहरों पर नज़र आता है। कुछ लोग शक्ल से बहुत मासूम लगते हैं और वाकई मासूम होते भी हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो शक्ल से तो मासूम लगते हैं लेकिन मासूम होते नहीं हैं। इसीलिए यूँ शक्ल से किसी को जज करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा तजर्बा चाहिए होता है, जो मेरी माँ के पास था। जब उन्होंने मारिया को देखा तो वो पहली नज़र में ही समझ गई थीं कि ये आम लड़की नहीं है, ये एक ज़िद्दी लड़की है जो अपने माँ बाप को भी तिगनी का नाच नचा के बैठी है। जब पास आकर बैठी तो इसकी माँ से एक गलती हो गई। उन्होंने इसके दुपट्टे पर गलती से पाँव रख दिया तो इसका दुपट्टा सर से उतर गया और थोड़ा सा फट भी गया। इसने अपनी माँ से कहा कि अम्मी, देख के तो चला करें, क्या हो गया है आपको?
वो अचानक से गुस्से से बोली। मैंने इसकी तरफ देखा तो वो खामोश हो गई, क्योंकि हम दोनों तो पहले से ही एक दूसरे को जानते थे। मेरी माँ ने शायद इसे इसकी इसी बात की वजह से इसे जज कर लिया और वापस आकर कहा कि मैं इसके साथ तेरी शादी नहीं करवाना चाहती। जो लड़की सबके सामने अपनी माँ से ऊंची आवाज़ में बोल सकती है वो कल को तेरे साथ क्या करेगी और मेरे साथ क्या करेगी। लेकिन अम्मी मुझे वो पसंद है, क्योंकि बात मेरी होने वाली बीवी की थी और इंसान की हमसफ़र इसकी दुखती रग होती है और मैं तो इसको कब से अपनी हमसफ़र मान चुका था। मैं उसी से शादी करना चाहता था। मैंने अम्मी को कहा कि अम्मी अब आप भी तो रवायती माँ की तरह सोच रही हैं कि चालाक लड़की लेकर आऊँगी तो बेटे को अपने साथ लगा लेगी। अम्मी क्या हो गया है, मैं तो उसी से शादी करना चाहता हूँ। मेरी माँ ने कहा कि मुझे तेरी कसम है कि मैंने एक पल को भी ऐसा नहीं सोचा और बात सिर्फ मेरी अपनी नहीं है। माँ कभी खुद गर्ज नहीं होती, बात तेरी है। वो कल को तुझे जलील करेगी, तंग करेगी, तुझे फिर टेंशन में देखकर मुझे ही मसला होगा। मैंने कहा कि अम्मी यूं किसी को पहले से जज नहीं करना चाहिए, हमें क्या पता कौन कैसा है। आप बस मेरा उधर ही रिश्ता करवा दें, इन लोगों को कोई मसला नहीं है, एक आपकी हाँ का सवाल है, बस आप हाँ कर दें। मेरी माँ खामोश हो गई। उन्होंने गहरी सांस ली और कहा ठीक है, अगर तू यही चाहता है तो मैं तेरी शादी वहीं पर करवा दूँगी, लेकिन मैं तुझे पहले ही बता रही हूँ कि वो लड़की तेरे लिए ठीक नहीं है, तुझे इससे अच्छी लड़की मिल जाएगी। मुझे पता था कि अम्मी मेरी शादी मोमना से करवाना चाहती हैं, इसलिए वो मारिया से मेरा दिल ख़राब करवा रही थीं। मैं खामोश हो गया। मैंने वही वाली पॉलिसी अपनाई कि बस एक कान से सुनी और दूसरे कान से निकाल दी कि जब तक शादी नहीं हो जाती मुझे मेरी माँ के साथ इसी तरह से पेश आना था। इनकी हाँ में हाँ मिलानी थी और वो जो कह रही थी मैं मानता जा रहा था, क्योंकि उन्होंने मेरी बात मान ली थी कि लड़की मेरी पसंद की थी और बाकी सारी बातें इनकी मान लेता तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेरी शादी हो गई और मेरी बीवी मेरे घर में आ गई। मैं बहुत ज़्यादा खुश था। मेरे बाबा बाहर के मुल्क में होते थे, वो मेरी शादी में नहीं आ सके, लेकिन उन्होंने वहाँ से अपनी दुआएं भेजी थीं और मुझे वीडियो कॉल भी की। उन्होंने कहा कि बस मेरा एक आधा साल बाकी है, इसके बाद मैं आ जाऊँगा। मैंने कहा कि अच्छी बात है, क्योंकि अब मैं अपनी बीवी के साथ मसरूफ़ रहने वाला था, तो मेरी माँ को अकेलापन तो महसूस होना ही था, लेकिन एक साल का वक्त था, इसके बाद सब कुछ नॉर्मल हो जाता। लेकिन हुस्ना ने पहले ही दिन घर में तमाशा डाल दिया। मुझे इस बात की बिल्कुल तवक्का नहीं थी। सुबह हुई तो इसने कहा कि ये क्या नाश्ता बना के रखा है, मैं ऐसा नाश्ता नहीं करती, अगर मैं ऐसा नाश्ता करने लगी तो मैं मोटी भैंस बन जाऊंगी, मेरे लिए कोई हल्का फुल्का नाश्ता ला दो। मैं जाकर इसके लिए ब्रेड जैम ले आया और मैंने इसे प्यार से एक बात समझाई। मैंने कहा कि देखो मेरी बात सुनो, दो तरीके होते हैं, एक ये कि खाना बना है इसको खा लिया जाए और दूसरा ये कि ये खाना पड़ा है इसको ठूंस लो। ज़रा प्यार से बोला करो, तुम आराम से कहोगी तब भी मैं तुम्हारी बात मान लूँगा।
मैंने इसे बहुत प्यार से समझाया था, मैंने इसे आराम से मिसाल देकर समझाया, लेकिन इसके साथ मेरा झगड़ा हो गया। अब मेरा भी मूड ख़राब हो गया। मुझे तो मेरी माँ की बातें पहले दिन ही सच्ची लगने लगीं, लेकिन शाम हुई तो मेरी बीवी ने मुझे खुद ही मना लिया और मेरे साथ बहुत अच्छा वक्त गुजारा। हम लोग अपनी शादी के शुरू के दिनों को बहुत एंजॉय कर रहे थे। वक्त इसी तरह गुजरने लगा। जब एक दिन मेरी बीवी ने कहा कि इस घर को छोड़ देते हैं, ये घर पुराना हो गया है। घर तो ये वाकई पुराना था, लेकिन बहुत मज़बूत था। उस ज़माने का घर बना हुआ था जिसमें बहुत मजबूती से घरों को बनाया जाता था। ये घर मेरे बाबा ने ख़रीदा था। यूँ समझ लें कि इसकी तामीर बिल्कुल ही पुरानी तर्ज की थी। ऊँची ऊँची छत, लाल कलर के फ़र्श और रंगीले शीशों से सजी हुई खिड़कियाँ। इसने कहा कि मुझे इस तरह के घर में नहीं रहना, मुझे ऐसे घर में रहना है जहाँ हैंडल वाले दरवाजे हों, लकड़ी के दरवाजे हों, साफ़ सुथरी दीवारें, टाइलों वाले बाथरूम। इसने मेरे दिमाग में ये बात डाल दी कि हमें घर बदल लेना चाहिए। मैंने अपनी माँ से बात की तो उन्होंने कहा कि बेटा ये घर बहुत अच्छा है, मज़बूत है, इसमें तो सौ साल तक भी लोग रह लें तो ये कभी टूटेगा नहीं। तुम्हारे दादा ने बनवाया था, एक एक ईंट उन्होंने अपनी निगरानी में रखवाई थी और इसकी बुनियादें इतनी मज़बूत हैं जैसे किसी पुल को बनाने से पहले बरियात बनाई जाती है। वैसे इस घर की बुनियाद बनाई गई थी, इसके बाद दीवारें खड़ी की गई थीं। मैंने कहा अम्मी घर पुराना भी तो हो गया है और आजकल कौन ऐसे घरों में रहता है। गुसल खाना अलग बना हुआ है, बाथरूम अलग बना हुआ है, इतना बड़ा किचन है, इतने बड़े किचन की तो ज़रूरत भी नहीं होती। और ये खुले खुले ग्राउंड, इनका हमने क्या करना है, यहाँ पर इंसान क्या कर लेगा। इससे अच्छा है कि कमरे बड़े बड़े हों। बस मैं घर देख लेता हूँ और इस घर को बेचने के बारे में सोचता हूँ। मैंने अपने वालिद साहब से बात की, उन्होंने कहा कि बेटा हमारे बाद सब कुछ तुम्हारा ही है, लेकिन तुम्हारी माँ की इस घर के साथ यादें जुड़ी हुई हैं, थोड़ा इस बारे में सोचो। मैंने कहा कि बाबा नया घर होगा तो नए घर में भी नई यादें जुड़ जाएंगी। मेरे बाबा ने मुझे इजाज़त दे दी। मेरी माँ ने मुझे रोका, लेकिन मैंने इनकी बात नहीं मानी। और जो घर मैंने पसंद किया था और जो मेरी बीवी को भी पसंद आ गया था, वो घर बहुत ज़्यादा महंगा था। बात ऐसी बन गई थी कि हमें साथ ये घर भी देना पड़ता और साथ मज़ीद पैसे भी देने थे। मैंने फ़िलहाल पुराना घर देकर वो नया घर ख़रीद लिया और कहा कि बाकी पैसे बाद में दे देंगे, यानी कि हमने इनसे तीन महीने का वक्त मांगा। रकम बहुत बड़ी थी, पर मुझे उम्मीद थी कि मुझे मेरे ऑफिस से कर्ज़ मिल जाएगा। मेरी बीवी बहुत खुश थी और मेरी माँ हमेशा पुराने घर की बातें करती रहती थीं। इनको इस घर की बहुत याद आती थी क्योंकि वो उसी घर में रुखसत होकर आई थीं। मैं भी उसी घर में पैदा हुआ था। मेरी एक बहन उसी घर में फ़ौत हो गई थी। वहाँ इनकी ज़िंदगी की अच्छी बुरी सारी यादें बसी हुई थीं। और फिर जब हमें महीने बाद ये पता चला कि इस घर को तोड़ कर वहाँ पे फैक्ट्री बनाई जा रही है, तो मेरी अम्मी को बहुत दुख हुआ, क्योंकि वो घर कमर्शियल जगह पर था और फैक्ट्री वाले ने ख़रीदा था। इसने कहा था कि बहुत बड़ी जगह है, मैं यहाँ पर गोली टॉफ़ियों की फैक्ट्री बना लूँगा। हमने सोचा था कि कभी कभी घर को देखने चले जाएंगे, लेकिन अब तो उन्होंने पूरा घर ही मलिया मेट कर देना था।
और नए सिरे से फैक्ट्री बन जानी थी। पहले मैंने अपनी पसंद की शादी कर ली, फिर मैंने अपनी बीवी के कहने पर घर बेच दिया और अब नए घर में नए तौर तरीके आ रहे थे। मेरी बीवी ने घर में सब कुछ बदल दिया था। जो आटा हम खाते थे, अब वो कह रही थी कि इसकी जगह हम बाज़ार का थैली वाला आटा खाएँगे। जिस चक्की का आटा हम खाते थे, वो छोड़कर बाज़ारी आटा खाने लगे। घर में वो हर चीज़ जिस तरह से बनती थी, वो सब कुछ इसने बदल दिया था। मेरी माँ को ये बदलाव अच्छा नहीं लग रहा था। वो आजकल बीमार रहने लगी थीं, लेकिन मैं इनकी ज़्यादा देखभाल नहीं कर पाता था क्योंकि मुझे अभी बहुत बड़ी रकम अदा करनी थी। नहीं तो तीन महीने बाद ये घर हमसे वापस ले लिया जाता। मैं अपनी मुसीबतों और मसले मसाइल में फंसा हुआ था। इधर माँ बीमार थी और बीवी के चोंचले ख़त्म नहीं हो रहे थे। मैंने कहा कि इतने सारे पैसे कहाँ से दूँगा? तो मेरी बीवी ने कहा कि तुम्हारे बाबा वापस आ रहे हैं ना, इनसे कहना कि वो पैसे दे दें। जब इतना अरसा बाहर के मुल्क गुजारा है तो खाली हाथ तो नहीं आएँगे, इनके पास बहुत सारा पैसा होगा। मैंने कहा कि हाँ, ये बात तो तुम्हारी ठीक है, मैं आज ही इनसे बात करता हूँ। मैंने बाबा से बात कर ली। बाबा ने कहा कि इतने सारे तो नहीं, लेकिन आधी अमाउंट है मेरे पास, यानी कि चालीस लाख अगर तुम कहते हो तो मैं तुम्हें भेज देता हूँ। लेकिन बेटा मेरे पास सिर्फ यही है, क्योंकि मैंने भी अपनी बहन भाइयों की शादियाँ की, तुम्हारी पढ़ाई में भी बहुत पैसे लगाए, घर को भी चलाया, मैं ज़्यादा पैसे नहीं बचा पाया। और ये तो यूँ समझ लो कि अगर मैं बीस साल से वहाँ रह रहा हूँ तो बीस साल से थोड़े पैसे जमा कर रहा हूँ। वक्त के साथ पैसे कहाँ बचते हैं। मैंने कहा कि बाबा आप ये पैसे भेज दें, मुझे इनकी ज़रूरत है। उन्होंने वो पैसे मुझे भेज दिए और मैंने मकान मालिक को दे दिए और इससे दो महीने का वक्त और मांग लिया। मेरी थोड़ी सी टेंशन ख़त्म हो गई, लेकिन मेरी अम्मी ने मुझे कहा कि बेटा तुझे अपने बाप से पैसे नहीं लेने चाहिए थे, सारी ज़िंदगी इसने तेरे लिए सब कुछ किया है, अब तुझे खुद ही सब कुछ करना चाहिए था। मैंने कहा कि बेटा बाप से पैसे नहीं लेगा तो और किससे लेगा? अम्मी ने कहा कि जो तेरी मर्ज़ी। मैंने कहा कि अम्मी, मैंने आज तक आप लोगों के सामने कभी कोई नाफरमानी नहीं की, ऊंची आवाज़ में बात नहीं की, आपको मुझसे शिकायत नहीं होनी चाहिए। मेरी माँ खामोश हो गई। इसने कहा कि तू ठीक कह रहा है, लेकिन एक आखिरी ख्वाहिश है कि इसके ऊपर थोड़ा सोच ले। मैंने कहा कि कौन सी ख्वाहिश? तो कहने लगी कि मैं तेरी औलाद की शक्ल देखना चाहती हूँ। आजकल बीमार थी इसलिए जज्बाती हो रही थी, जबकि उन्होंने कौन सा अभी इस दुनिया से चले जाना था। मैंने कहा कि ये तो मेरी भी ख्वाहिश है, आप फ़िक्र नहीं करें, जल्दी आपको खुशखबरी सुना देंगे। मेरी माँ खुश हो गई। जब मैंने अपनी बीवी से बात की तो इसने साफ़ इनकार कर दिया। इसने कहा कि मैं तो अभी माँ नहीं बनना चाहती। मुझे इसका ये साफ़ इनकार बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, क्योंकि मैं ख़ुद भी चाहता था। मैं खामोश हो गया। मैंने कहा कि इसके साथ ज़्यादा झगड़ा करूँगा तो ये ज़िद करेगी, अल्लाह खुद ही औलाद दे देगा और सब कुछ ठीक हो जाएगा। लेकिन हमारी शादी को काफ़ी वक्त हुआ जा रहा था, लेकिन औलाद नहीं हो रही थी।
मैंने एक दिन अपनी बीवी से कहा कि डॉक्टर के पास चलते हैं, तो इसने कहा कि क्यों मैं बांझ हूँ जो तुम मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहे हो। मैंने कहा कि नहीं, पता करते हैं, हो सकता है कोई मसला हो, किसी मसले के होने का मतलब ये तो नहीं कि तुम बांझ हो। तो वो कहने लगी कि बस फिर मुझे नहीं जाना डॉक्टर के पास। मैंने कहा कि ठीक है। मेरी अम्मी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब रहने लगी थी। बाबा वापस आ गए। बाबा ने आना तो बाद में था, लेकिन अम्मी की बीमारी का सुनकर जल्द वापस आ गए। अब वो अम्मी के पास तो रहते थे, लेकिन अम्मी की तबीयत फिर भी संभल नहीं रही थी। इधर मेरी औलाद नहीं हो रही थी और फिर एक दिन ऐसा हुआ कि मेरे बाबा अचानक इस दुनिया से चले गए। मैंने बहुत से लोगों से कहानियाँ सुनी थी कि सारी ज़िंदगी बाहर गुजार कर आते हैं और वापस आते ही इनकी ज़िंदगी तमाम हो जाती है। मेरे बाबा के साथ भी यही सब हुआ। पता नहीं चला कि क्या बना। डॉक्टर ने जब चेक किया तो उन्होंने कहा कि इनको दिल का दौरा पड़ा है, इसलिए इनकी मौत अचानक ही हो गई है। अम्मी बहुत ज़्यादा दुख में थी और मैं भी। बाबा इस दुनिया से जा चुके थे और साथ ही मुझे ये भी पता चला कि मकान मालिक ने बकाया पैसों की अदायगी का मुतालबा कर दिया है। वो कहता है कि बस मेरे पैसे मुझे दे दें, क्योंकि मैं बाहर के मुल्क जा रहा हूँ और मेरे पास पैसे नहीं थे। मैंने इसे कहा कि अभी अभी मेरे वालिद साहब फ़ौत हुए हैं। इसने कहा कि पैसों से आपके वालिद साहब के फ़ौत होने का क्या ताल्लुक़ है, वो तो चले गए, आपने मेरे साथ एग्रीमेंट किया है, अभी आपने मुझे चालीस लाख देने हैं। मेरे पास तो उस वक्त दो लाख भी नहीं थे। बीवी से कहा कि अपना जेवर दे दे, बाद में नया बनवा दूंगा। इसका जेवर बीस लाख का तो बनता ही था और हमने ही बनाया था। इसमें से कुछ जेवर मेरी अम्मी का भी था और इसने कहा कि वो तो एक अंगूठी भी नहीं देगी, ये तो इसका हक है। मेरा इसके साथ झगड़ा हो गया। मैंने कहा कि मेरी मुसीबत में तुम मेरा साथ नहीं दोगी तो कौन देगा। इसने कहा कि मैं जेवर देकर तुम्हारा साथ नहीं दे सकती, क्योंकि एक दफ़ा जेवर बिक जाए तो वो दोबारा नहीं बनता। मैं परेशान हो गया और जाकर अम्मी के पास बैठ गया। मेरी माँ ने कहा कि तुम परेशान बैठे हो। मैंने कहा कि अम्मी परसों इसको पैसे देने हैं। एक महीना तो ऐसे ही गुजर गया, पता भी नहीं चला। मेरी अम्मी के कानों में और हाथों में सोने के कंगन और कांटे थे। उन्होंने कहा कि ये लो, शायद तेरे काम आ जाएं। मैंने कहा कि अम्मी इससे क्या काम बनेगा। मेरी अम्मी ने कहा कि बेटा मैंने तुझे मना किया था कि तू इस औरत से शादी ना कर, इसने तुझे इतनी बड़ी मुसीबत में डाल दिया। हम उसी घर में बैठे रहते तो हमारा क्या जा रहा था। मैंने कहा कि अम्मी आप अपनी नफ़रत ना निकालें, बहू तो सास को हमेशा ही बुरी लगती है, वो घर कौन सा इतना अच्छा था। मेरी अम्मी ने कहा कि बेटा तू बहुत अच्छा है, तूने कभी हमारे साथ नाफरमानी नहीं की, लेकिन नाफरमानी के अलावा तूने जो फ़ैसले किए हैं ना, इन फ़ैसलों ने हमें कहीं का नहीं छोड़ा। मैं अपने उसी घर में मरना चाहती थी, लेकिन तेरी बीवी ने मेरी ज़िंदगी को अजाब कर दिया और अब मेरे बाद तेरी बारी होगी और वो तुझे भी चैन से नहीं जीने देगी। मैंने पहले दिन ही कहा था कि ये औरत तेरे लिए ठीक नहीं है। मैंने अम्मी को कहा कि आपके पास आकर क्या बैठ गया, आपने तो मेरा बच्चा कुचा दिमाग भी खाना शुरू कर दिया है। मैं वहाँ से चला गया, लेकिन वो मेरी सबसे बड़ी गलती थी, क्योंकि सुबह तक मेरी माँ इस दुनिया से जा चुकी थी। वो काफ़ी महीनों से बीमार थीं और फिर बाबा के जाने के दुख को उन्होंने अपने दिल पर ले लिया था।
मुझे बहुत अफसोस हुआ कि मैंने आखिरी वक्त में भी अपनी माँ के साथ बदतमीज़ी की। मेरा मालिक मकान के साथ झगड़ा हो गया। एक दो महीने के बाद इसने हमसे वो घर भी ले लिया और हम किराए के घर में रहने लगे। मेरा कारोबार भी अच्छा नहीं जा रहा था। हम लोग किराए के घर में आ गए थे। जो पैसे हमें वापस मिले थे वो भी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रहे थे, क्योंकि हमने घर के कुछ पैसे तो दिए ही थे। झगड़ा हुआ तो वो पैसे हमें वापस दे दिए गए थे। अब वो पैसे खर्च हो रहे थे। मेरी बीवी का तो हाथ ही नहीं रुक रहा था। वो रोज़ शॉपिंग पर जाती थी। इसने पता नहीं कितने लाख उड़ा दिए थे और फिर एक दिन मुझे इसके पर्स में से एक ऐसी चीज़ मिली जिसको देख के मुझे अंदाज़ा हो गया कि मेरी माँ ने ठीक ही कहा था कि ये औरत मुझे बर्बाद कर देगी। और वो एक रिपोर्ट थी जिसके मुताबिक मेरी बीवी ने अपना बच्चा गिरा दिया था। जब मैंने इसे बात की तो इसे गुस्सा आ गया। इसने कहा कि एक नहीं, तीन बच्चे गिरा चुकी हूँ तुम्हारे, कर लो जो तुमने करना है। मुझे बहुत गुस्सा आया। मैंने कहा कि तुमने मेरे बच्चों को जान से मार डाला। माँ नहीं बनना चाहती थी तो मुझे बता देती, लेकिन ये गुनाह क्यों किया तुमने? आज मेरे तीन बच्चे होते। इसने कहा कि तीन बच्चे होते और मेरी सेहत बुरी तरह से ख़राब हो चुकी होती। अपने आप को तुम्हारे बच्चों के लिए ख़राब नहीं करूँगी। मैंने कहा कि तुम तो वाकई घर बसाने के काबिल नहीं थी। ना तो तुम अच्छी बीवी हो और ना ही अच्छी औरत हो, और अच्छी माँ तो तुम बन ही नहीं सकती। वो मुझसे नाराज़ होकर चली गई। मुझे लगा कि वापस आ जाएगी, लेकिन इसने मुझ पर खुला का केस कर दिया। मेरी ज़िंदगी के एक गलत फ़ैसले ने मेरा सब कुछ ख़त्म कर दिया। मुझे वो वक्त अभी भी याद आता है जब मैं अपने घर में सुकून से रहता था। मेरी माँ मेरे लिए अच्छे अच्छे खाने बनाती थी। मैं अपनी हर बात इससे करता था। मेरे बाबा भी मेरा साथ देते थे, लेकिन मेरे बाप अब इस दुनिया में नहीं रहा था। मेरी माँ भी मुझसे नाराज़ होकर चली गई और मेरी बीवी ने मेरे साथ क्या किया। जब हम कहते हैं कि बड़ों को क्या पता, उन्होंने तो अपनी ज़िंदगी गुजार ली है, वो नहीं, इनका तजर्बा बोलता है। बड़ों को पता होता है कि कौन सा शख्स कैसा है और कितनी देर तक आपका साथ निभाएगा। मेरी माँ ने जब मेरी बीवी को देखकर कहा था कि ये औरत ठीक नहीं है तो उन्होंने ठीक ही कहा था, लेकिन उस वक्त मेरी अकल पर पर्दा पड़ गया था। मैं अपनी माँ के लिए दुआ करता हूँ, अल्लाह इनके दर्जात बुलंद फरमाए और मुझे माफ़ कर दे, मेरी ज़िंदगी से आजमाइश को ख़त्म कर दे। अब मैं बहुत थक गया हूँ। दोस्तों, ज़िंदगी में कभी माँ की नाफरमानी ना कीजिएगा, वरना आखिरत में तो अजाब पता नहीं क्या हो, आपको इसी दुनिया में ही इसका मकाफ़ात अमल देखना पड़ेगा। जो कुछ आप अपने माँ बाप के साथ करते हैं वो आपको इसी दुनिया में देखना पड़ेगा। अगर आप अपने माँ बाप की इज़्ज़त करते हैं, इनका एहतराम करते हैं, इनके साथ प्यार मोहब्बत के साथ पेश आते हैं, तो आपको इसी का बदला इसी दुनिया में मिलेगा। अगर आप इनके साथ प्यार मोहब्बत के साथ पेश नहीं आते, इनकी इज़्ज़त, इनका एहतराम नहीं करते, इनका ख्याल नहीं करते, तो भी इसका सिला इस दुनिया में मिलेगा।